Hello guys, welcome back to your own channel Navi classes once again. ये जो वीडियो है ये है आ, कुछ वैकेंसीज़ जो कि आप क्लरिकल वैकेंसीज़ कह सकते हैं। क्लरिकल वैकेंसीज़ जो कि निकली हैं CSIR-CSIO Chandigarh में, इसके अंडर जो है कुछ पोस्ट निकली हैं और इसका सारा, इनकी सारी डिटेल्स हम आपके साथ शेयर करेंगे इस वीडियो में। तो चैनल को अभी आपने अगर SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको मिले। और इसकी जो पीडीएफ होगी वो हम telegram पर शेयर कर देंगे, तो आपने वहाँ हमें ज्वाइन नहीं किया है तो वहाँ पे भी कर लीजिएगा। जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं वो हुए हैं ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर से, और लास्ट डेट जो रहेगी ऑनलाइन सबमिशन की एप्लीकेशंस की वो है twenty fifth of October up to five P M. इसमें जो है आपकी जो CSIR-CSIO invites applications from Indian nationals for filling up the administrative post as given below. तो इसमें देखिए junior secretariat assistant की पोस्ट जो है ये आपकी है अलग-अलग डिपार्टमेंट में, जैसे कि general, finance and accounts, stores and purchase, group C की ये पोस्ट है। और इन टोटल अगर हम बात करें आपकी तो ये थ्री पोस्ट्स जो हैं वो जनरल वाली हैं, थ्री पोस्ट्स जो हैं वो फाइनेंस एंड अकाउंट्स वाली हैं और थ्री ही पोस्ट स्टोर एंड परचेज की हैं। अगर सैलरी स्ट्रक्चर की बात करें तो एक बहुत अच्छा पे स्केल यहाँ पर ग्रुप सी में आपको देखने को मिलेगा। That is gross salary is about thirty five thousand two hundred five. इसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो मांगी गई है वो इनके लिए वो है, आपने प्लस टू पास किया हो, टेन प्लस टू आपका किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से आपने पास किया है, और थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट जो है आपकी टाइपिंग स्पीड है इंग्लिश में, या फिर थर्टी वर्ड पर मिनट जो है वो आपकी हिंदी में टाइपिंग स्पीड है, तो आप इनके लिए एलिजिबल हैं। और जो अपर एज है वो है twenty eight years to apply for general candidates, जिनको एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। बाकी जो एज रिलैक्सेशन है वो एज़ पर रूल्स मिलेगा, आपको दिखाएं भी कि, कि किस कैटेगरी को कितना मिलेगा। अगर टोटल एमोलमेंट्स की बात करें तो इसमें आपका जो है मिनिमम पे लेवल होगा, उस, उसके अलावा जो है आपको हाउसिंग रेंट मिलता है और अदर अलाउंसेस भी मिलते हैं। जो स्पीड मांगी गई है वो थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट या थर्टी वर्ड पर मिनट, वो जो है फाइव की डिप्रेशंस का एक वर्ड माना जाएगा। और इसमें जो है टेन मिनट्स का, जैसे कि आपका बाकी सभी एग्ज़ाम्स में होता है, टेन मिनट्स का टाइपिंग टेस्ट वो होगा। और इसके अलावा अगर बात करें तो कुछ डिज़ायरेबल नॉलेज भी दी हुई है। तो आपकी जो है, कहने का मतलब ये है कि आपको बेसिक कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए और वो वैसे डिज़ायरेबल में है तो अगर आपके पास नहीं भी है तो भी ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। और जैसे फाइनेंस एंड अकाउंट्स का है तो आपको डेटा एनालिसिस की, बैंकिंग प्रैक्टिस की, जनरल फाइनेंशियल रूल्स की आपको नॉलेज होनी चाहिए। स्टोर परचेज का है तो आपको इन्वेंट्री मैनेजमेंट की और आपको मार्केटिंग की नॉलेज होनी चाहिए। सिलेक्शन प्रोसीजर की अगर बात की जाए तो इसमें आपका जो सिलेक्शन क्राइटेरिया रहेगा वो आपका स्क्रीनिंग, पहले क्या होगा कि screening of applications as per the criteria will be done and फिर आपको जो है टाइपिंग और रिटन एग्ज़ाम के लिए आएगा कॉल। और test for proficiency in computer and computer uses वो भी आपका होगा। जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें जो है कैंडिडेट्स जो होंगे you have to clearly indicate the preference for appearing in typing test कि आपको इंग्लिश के लिए करना है अप्लाई या हिंदी के लिए। फिर टेन मिनट्स का जो है टेस्ट उस हिसाब से आपके लिए डिज़ाइन किया जाएगा। रिटन टेस्ट का सिलेबस जो है वो अपेंडिक्स वन में मेंशन्ड है और रिटन जो टेस्ट होगा आपका वो उसमें टू पेपर होंगे। First one will be for mental ability and second one it will include general awareness and English language. Paper one जो होगा उसकी लिस्ट प्रिपेयर करने के लिए मेरिट लिस्ट में वो रोल प्ले नहीं करेगा। उसका रोल सिर्फ इतना है कि वो क्वालिफाइंग इन नेचर है, वो आप पास करोगे तो ही आपका सेकंड पेपर जो है वो काउंट होगा और सेकंड पेपर में जितने मार्क्स आएंगे वो आपके जो मेरिट लिस्ट प्रिपेयर करने के लिए वो काउंट होंगे। फिर जो है आपको आ, बाकी डिटेल्स भी यहाँ पर क्या-क्या बेनिफिट्स इस जॉब में आपको मिलने वाले हैं, D A, H R A, transport, transport allowance सब यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको। और बाकी तो जनरल कंडीशंस हैं अप्लाई करने के लिए, कोई ख़ास और चेंज नहीं है। फिर भी आप जो है मैं इसकी एक पीडीएफ आपके साथ शेयर करूँगी telegram पे, तो आप एक बार अप्लाई करने से पहले सारी डिटेल्स पढ़ लेना। एज लिमिट में जो रिलैक्सेशन मिलेगा कैंडिडेट्स को वो कैटेगरी वाइज आपको दिया हुआ है। आप जिस भी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आप देख सकते हैं कि एस सी एस टी के लिए फाइव इयर्स है, ओ बी सी के लिए है, तो आप जिस भी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आप देख सकते हैं कि वो कितने ईयर्स तक के कैंडिडेट जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। और रिजर्वेशन क्राइटेरिया क्या रहेगा पोस्ट के लिए वो भी यहाँ पर आपको मेंशन्ड है। तो अप्लाई आपने जो करना है वो आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। आपको CSIO की वेबसाइट यहाँ पर दी हुई है, इस वेबसाइट पर आपने जाना है तो आपको लिंक मिल जाएगा और जो ये लिंक है वो ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर से एक्टिवेट हो चुका है और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर तक ये ओपन रहेगा पाँच बजे तक शाम की। तो आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। अगर फ़ी की बात करें तो five hundred plus GST जो है वो general, OBC and EWS candidates के लिए फ़ीस रहेगी और candidate belong to the reserved categories are exempted from payment. इसमें आपके SC ST candidates, PWD candidates, ex serviceman, women and CSIR employees आएंगी। उन उनके लिए कोई फ़ी यहाँ पर कोई चार्जेस यहाँ पर नहीं लगेंगे। और एप्लीकेशंस जो है वो आपके यहाँ पर मेंशन्ड है, वो आपके ड्यू डेट तक fifteen days before the schedule test of typing आपकी जो है वो उनको रिसीव हो जाने चाहिए। तो उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई है। और सिलेबस भी इसमें जो है आपको नीचे जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि ओ एम आर बेस्ड या कंप्यूटर बेस्ड आपका जो भी एग्ज़ाम होगा उसमें कितने टोटल जो 200 क्वेश्चंस आएंगे और जो लेवल रहेगा क्वेश्चंस का वो अप टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड रहेगा, उसके हिसाब से ही प्रिपेयर करना। टोटल टाइम आपको two hours and thirty minutes मिलेगा और फर्स्ट जो पेपर होगा वो आपका 90 मिनट्स का होगा, सेकंड पेपर जो होगा वो आपका वन आवर का होगा। और इसमें मैक्सिमम मार्क्स आपको दिए हुए हैं। नेगेटिव मार्किंग फर्स्ट पेपर में आपकी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, सेकंड पेपर में जो है वो वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग होगी। तो उसी हिसाब से आप खुद को तैयार कीजिएगा। Thanks for watching this video. और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना, हो सकता है उनके लिए भी ये बहुत हेल्पफुल हो। और आप हमारे चैनल से जुड़े रहें, चैनल को SUBSCRIBE कर लें। Thanks for watching.